Guys, आज के इस वीडियो में हम कुछ vocabulary words, कुछ Phrases और कुछ Phrasal Verbs के बारे में बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला वर्ड है परप्लेक्स। परप्लेक्स इसको एज अ वर्ब यूज़ कर सकते हैं। इसका सिंपली मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो जाना या फिर कुछ है जो पेचीदा है उसकी वजह से किसी पर्सन को उलझन में डाल देना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, हर क्वेश्चन परप्लेक्स्ड मी, मतलब उसका जो क्वेश्चन था उसने मुझे उलझन में डाल दिया या फिर उसकी वजह से मैं कंफ्यूज हो गया क्योंकि उसका जो क्वेश्चन था वो पेचीदा था। Her question perplexed me. One more example, he perplexed me with this problem, मतलब इस परेशानी की वजह से उसने मुझे उलझन में डाल दिया। He perplexed me with this problem. हमारा नेक्स्ट वर्ड है अबनॉक्शियस। इसको एज एन एडजेक्टिव यूज़ किया जाता है। इसका मतलब है कि कुछ है जो घिनौना है या फिर घृणा करने योग्य है या फिर कुछ है जो बहुत बुरा लगने वाला है तो वो अबनॉक्शियस है। For example, cleaning the toilet is such an obnoxious task, मतलब टॉयलेट को क्लीन करना, टॉयलेट को साफ़ करना सच में एक घिनौना काम है या फिर घृणा करने योग्य काम है। Cleaning the toilet is such an obnoxious task. One more example, he is an obnoxious to me, मतलब वो मुझे एक घृणा करने योग्य इंसान लगता है या फिर उससे मुझे बहुत ज़्यादा घृणा आती है या फिर आप बोल सकते हैं कि वो मुझे सबसे ज़्यादा बुरा लगता है। He is an obnoxious to me. Next हमारी एक Phrasal Verb है एब्सेंट फ्रॉम। इसका सिंपल मतलब होता है किसी पर्सन को अवॉइड करना या फिर किसी चीज़ को अवॉइड करना, उससे दूर बचने की कोशिश करना या फिर आप बोल सकते हैं किसी चीज़ से या फिर किसी जगह से गैर हाजिर होना। For example, he was absent from factory today, मतलब आज वो फैक्ट्री से गैर हाजिर था, मतलब फैक्ट्री में आज वो नहीं आया था। He was absent from factory today. One more example, where were you absent from home all the day, मतलब सारे दिन आप घर से कहाँ गायब थे या फिर घर से कहाँ गैर हाजिर थे। Where were you absent from home all the day. अगले हमारी एक फ्रेज़ है अ बिग शॉट। इसको सिंपली हम किसी पर्सन के लिए यूज़ कर सकते हैं, मतलब कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। For example, he'll be a big shot one day, मतलब एक दिन वो एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण इंसान बनेगा। He'll be a big shot one day. One more example, he is a big shot in the city, मतलब शहर में वो एक महत्वपूर्ण इंसान है। He is a big shot in the city. Next हमारी एक फ्रेज़ है how come. इसका सिंपल मतलब होता है क्यों और कैसे, या फिर आप बोल सकते हैं ऐसे कैसे। For example, how come you are back so early, मतलब क्यों और कैसे तुम इतनी जल्दी वापस आ गए। How come you are back so early. One more example, how come you told him about it, मतलब क्यों और कैसे तुमने उसे इस बारे में बताया। How come you told him about it.
नेक्स्ट हमारा एक वर्ड है ऑब्स्टिनेट। इसको एज एन एडजेक्टिव यूज़ करते हैं। इसका सिंपली मतलब होता है कि कोई पर्सन है वो अपनी बात पर अड़े रहने वाला है या फिर अपनी बात के लिए हटी है या फिर अड़ियल है, तो मतलब वो ऑब्स्टिनेट है। For example, she is so obstinate, she will never admit that she is wrong. मतलब वो बहुत ज़्यादा हटी है या फिर वो बहुत ज़्यादा अड़ियल है, वो कभी नहीं मानेगी कि वह गलत है। She is so obstinate, she will never admit that she is wrong. One more example, your son is so obstinate. मतलब तुम्हारा जो लड़का है वो बहुत ज़्यादा अड़ियल है या फिर बहुत ज़्यादा हटी है। Your son is so obstinate. अगले हमारे Phrasal Verbs है फॉर्चुनेट इन। इसका सिंपली मतलब होता है किसी चीज़ में भाग्यशाली होना या फिर किसी चीज़ में भाग्यवान होना। For example, she is fortunate in having such kind of husband. मतलब इस तरह के हस्बैंड को पाने में या फिर इस तरह के हस्बैंड को होने में वो एक भाग्यवान है या फिर भाग्यशाली है। She is fortunate in having such kind of husband. One more example, I am so fortunate in getting such support from my viewers. मतलब अपने व्यूवर्स के द्वारा या फिर अपने व्यूवर्स से ऐसा सपोर्ट पाने में मैं बहुत ज़्यादा भाग्यशाली हूँ या फिर भाग्यवान हूँ। I am so fortunate in getting such support from my viewers. अगला इंटरेस्टिंग वर्ड है हमारा डेंस। इसको एज एन एडजेक्टिव यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि कुछ है जो घना है या फिर सघन है। For example, because of dense fog I got late. मतलब घने कोहरे की वजह से या फिर घने धुएं की वजह से मुझे देर हो गई। Because of dense fog I got late. One more example, there is a temple in dense jungle. मतलब घने जंगल में एक मंदिर है। There is a temple in dense jungle. Next हमारी एक फ्रेज है ऑन द डॉट। इसका मतलब होता है कि कुछ है जो किया जाता है ठीक समय पर, मतलब ना जल्दी ना देर में, ठीक उसी समय पर जो समय निर्धारित होता है उसी समय पर कुछ काम किया जाता है, तो मतलब ऑन द डॉट वो काम किया जाता है। For example, I uploaded a video at nine o'clock on the dot. मतलब ठीक नौ बजे मैंने अपनी एक वीडियो अपलोड की। I uploaded the video at nine o'clock on the dot. One more example, movie started at twelve P M on the dot. मतलब जो मूवी स्टार्ट हुई वो ठीक बारह बजे हुई। Movie started at twelve P M on the dot. अगला वर्ड है हमारा मेज। इसको एज अ नाउन यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है भूल भुलैया, मतलब जहाँ पर रास्ता ढूंढना मुश्किल हो, मतलब किसी चीज़ की भूल भुलैया या फिर किसी चीज़ की maze. For example, this maze is very hard to get out of. मतलब ये जो भूल भुलैया है ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है रास्ता ढूंढने में या फिर भूल भुलैया से बाहर निकलने में बहुत ज़्यादा मुश्किल है ये। This maze is very hard to get out of. एक और एग्जाम्पल है, I couldn't find my way to get out of the maze. मतलब भूल भुलैया से बाहर निकलने के लिए मुझे अपना रास्ता नहीं मिल सका। I couldn't find my way to get out of the maze.
नेक्स्ट हमारी एक फ्रेज़ है एज़ पर माई व्यूज़। इसका मतलब होता है मेरे ख्याल से या फिर मेरी राय से। For example, as per my views it's not a good idea. मतलब मेरे ख्याल से या फिर मेरी राय से ये एक अच्छा विचार नहीं है। As per my views it's not a good idea. एक और एग्जाम्पल है as per my father's views you should not go to party at night. मतलब मेरे पापा के विचार से या फिर मेरे पापा के ख्याल से तुम्हें रात को पार्टी में नहीं जाना चाहिए। As per my father's views you should not go to party at night. अगला वर्ड है नॉनशलेंट। ये एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है उदासीन या फिर अविचलित। थोड़ा सा अगर डीपली समझें तो इसका मतलब होता है कोई भी चीज़ की तरफ से कुछ भी आकर्षण ना रखने वाला या फिर कोई भी भाव ना करने वाला या फिर कुछ भी फील ना करने वाला। For example, she is so nonchalant about taking admission in that college. मतलब उस कॉलेज में एडमिशन लेने में वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है या फिर उस कॉलेज में एडमिशन लेने में उसे कोई भी आकर्षण नहीं है या फिर उसे कोई भी फील नहीं है। She is so nonchalant about taking admission in that college. One more example, children are nonchalant about studying. मतलब बच्चे पढ़ाई करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है या फिर बच्चों को पढ़ाई करने में बिल्कुल भी भाव नहीं है। Children are nonchalant about studying. अगली एक Phrasal Verbs है होप फॉर, मतलब किसी चीज़ के लिए आशा करना या फिर किसी चीज़ के लिए उम्मीद करना। For example, I hope for good weather tomorrow. मतलब कल मैं अच्छे मौसम की उम्मीद करता हूँ या फिर कल मैं अच्छे मौसम की आशा करता हूँ। I hope for good weather tomorrow. One more example, hope for the best and prepare for the worst. मतलब अच्छे के लिए उम्मीद करो और बुरे के लिए तैयार रहो। Hope for the best and prepare for the worst. Next word है कॉन्फ्लिक्ट। इसको एज अ नाउन भी यूज़ कर सकते हैं, इसको एज अ वर्ब भी यूज़ कर सकते हैं। जब हम इसे एज अ नाउन यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा झगड़ा या फिर किसी चीज़ को लेकर विवाद। लेकिन जब हम इसे एज अ वर्ब यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा किसी चीज़ को लेकर झगड़ा करना या फिर विवाद करना। जैसे अगर मैं कुछ एग्जांपल्स लूँ, I try to avoid conflict with her, मतलब उसके साथ झगड़ा करने से बचने की मैंने कोशिश की। I try to avoid conflict with her. एक और एग्जाम्पल है, it's impossible to resolve this conflict, मतलब इस झगड़े का समाधान करना मुश्किल है। It's impossible to resolve this conflict. अगला वर्ड है टायर्डनेस। इसको एज अ नाउन यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है थकान या फिर थकावट। जैसे एग्जाम्पल है, have a cup of coffee to get rid of your tiredness, मतलब अपनी थकान से छुटकारा पाने के लिए एक कप कॉफ़ी पी लो। Have a cup of coffee to get rid of your tiredness. One more example, excessive tiredness while driving can kill, मतलब ज़्यादा थकावट या फिर ज़्यादा थकान कार चलाते समय जान ले सकती है। Excessive tiredness while driving can kill.
अगली एक फ्रेज़ है इन फ्रंट ऑफ। इसका मतलब होता है किसी पर्सन के सामने या फिर किसी चीज़ के सामने। जैसे एग्जांपल है I parked my car in front of post office, मतलब पोस्ट ऑफिस के सामने मैंने अपनी कार को पार्क किया। I parked my car in front of post office. एक और एग्जांपल है put the glasses of water on table in front of all guest, मतलब सभी मेहमानों के सामने टेबल पर पानी के गिलासों को रख दो। Put the glasses of water on table in front of all guest. अगली Phrasal Verb है रिपेंट ऑफ। इसका मतलब होता है किसी चीज़ का पश्चाताप करना या फिर किसी चीज़ का पछतावा होना। For example he doesn't repent of his misdeed, मतलब अपने बुरे काम का उसे कोई भी पछतावा नहीं है, या फिर अपने बुरे काम का या फिर अपने गलत काम का वो बिल्कुल भी पश्चाताप नहीं करता है। He doesn't repent of his misdeed. एक और एग्जाम्पल है you should repent of the things what you have done, मतलब जो भी चीज़ें तुमने की हैं उन चीज़ों के लिए तुम्हें पछतावा करना चाहिए या फिर पश्चाताप करना चाहिए। You should repent of the things what you have done. Next हमारा एक वर्ड है क्यूरियस, मतलब ये एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है कुछ जानने का या फिर कुछ सीखने का इच्छुक या फिर जिज्ञासु, या फिर कोई पर्सन है वो उत्सुक है कुछ जानने का या फिर सीखने का, तो वो क्यूरियस है। For example I am curious to know the secret, मतलब राज को जानने के लिए मैं बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ या फिर जिज्ञासु हूँ। I am curious to know the secret. एक और एग्जाम्पल है children are very curious to know the story, मतलब कहानी को जानने के लिए बच्चे बहुत ज़्यादा जिज्ञासु हैं या फिर इच्छुक हैं। Children are very curious to know the story. अगला वर्ड है स्लेंडर। इसको एज एन एडजेक्टिव यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कोई पर्सन है वो पतला है या फिर किसी पर्सन का शरीर का अंग वो पतला है। जैसा अगर मैं एग्जांपल लूँ, she has got a slender waist, मतलब किसी के बारे में बात करते हुए आप कह रहे हैं उसकी जो कमर है वो बहुत ज़्यादा पतली है। She has got a slender waist. एक और एग्जाम्पल है he slender but also powerful, मतलब वो पतला तो है और साथ ही साथ ताकतवर भी है। He slender but also powerful. Next word is punctual. ये भी एक एडजेक्टिव होता है। इसका मतलब होता है कोई पर्सन है वो समयनिष्ठ है, मतलब समय का पाबंद है। जैसे एग्जाम्पल है you are always late, try to be punctual, मतलब तुम हमेशा लेट होते हो, पंक्चुअल होने की कोशिश करो या फिर समय का पाबंद होने की कोशिश करो। You are always late, try to be punctual. One more example, my father scolded me for not to be punctual, मतलब मेरे पापा ने मुझे डांटा किसकी वजह से, समय का पाबंद ना होने के लिए। My father scolded me for not to be punctual. So that's it guys for this video. Guys आपने इस वीडियो से क्या नया सीखा, मुझे अपने चैनल पर क्या इंप्रूवमेंट्स लाने चाहिए, आज की ये वीडियो कैसी लगी आपको, ये सब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।